Welcome all of you. Bharat Ek Khoj chapter four युगों का दौर में आप सबका स्वागत है। और अब तक की कहानी के अंदर Bharat Ek Khoj में हम लोगों ने देखा है कि किस तरह से मौर्यन एम्पायर का धीरे धीरे डिक्लाइन हो रहा था। तो हम ये देखते हैं कि मौर्यन एम्पायर के सबसे बड़े और पावरफुल किंग जो थे किंग अशोका, उनके टाइम पे मौर्यन एम्पायर जितना फैला और उसके साथ में उसका डिक्लाइन भी होना धीरे धीरे शुरू हो गया था। अब ये उनके डिक्लाइन का और पतन का सबसे बड़ा कारण क्या था? जो कारण था वो ये था कि जो किंग अशोका थे उन्होंने बुद्धिज्म को अपना लिया था और वॉर के पाथ को छोड़ दिया था। इसलिए भारतवर्ष को फैलाने में और अपने मनी और रिसोर्सेज को और भी ज़्यादा इंक्रीज करने में उनका कोई भी ध्यान नहीं था और इसीलिए बुद्धिज्म की तरफ झुकते हुए उन्होंने अपने बेटे मानवेंद्र और अपनी बेटी संघमित्रा को श्रीलंका भी भेजा था ताकि बुद्धिज्म का जो प्रचार है वो दूसरे भी देशों में होने लगे। अब मौर्यन एम्पायर का विभाजन जो है छोटे-छोटे क्षेत्रों में होने लग गया था और हम देखते हैं कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर शुंग एम्पायर जो है वो फैलता जा रहा था। अगर हम साउथ इंडिया की बात करें तो साउथ इंडिया में जो तमिलकम थे, यानी कि जो तीन बहुत बड़े राज्य थे वो थे चोलास, चेरास और पांड्यास। चोलास, चेरास और पांड्यास ये बहुत ही पावरफुल किंगडम थे और इन्होंने अपने टाइम पे बहुत ही भव्य मंदिर बनवाए थे और इसके साथ में उन्होंने साउथ इंडिया को फ्लरिश करने के लिए और बढ़ाने के लिए बहुत कुछ करा था। अपने ट्रेड रिलेशनशिप जो है वो भी दूसरी कंट्रीज के साथ में बढ़ाने के लिए उन्होंने अपने कोस्टल एरियाज को, तटों को और भी ज़्यादा मजबूत किया था। अगर हम नॉर्थ इंडिया की बात करें तो हम नॉर्थ इंडिया में देखते हैं कि किस तरह से इंडो ग्रीक्स पहले वो लोग थे जिन्होंने नॉर्थ इंडिया के अंदर आए थे और उन्होंने अपने राज्य को यहाँ पे बढ़ाने की कोशिश करे थे। इनके सबसे बड़े जो राजा थे वो थे राजा मिलिंद। राजा मिलिंद बहुत ही शक्तिशाली थे पर बुद्धिज्म के बहुत बड़े फॉलोअर थे। वो बुद्धिज्म को बहुत ही ज़्यादा मानते थे और इस टाइम पे उन्होंने बहुत सारे लोगों की गोष्ठियाँ करवाते थे ताकि बुद्धिज्म का जो प्रचार है वो आसपास के राज्यों में भी हो। तो आप देखते हैं कि मौर्यन एम्पायर से ही बुद्धिज्म का जो प्रचार है वो बहुत सारे देशों में होने लग गया था, पर साथ में ही बुद्धिज्म को लेके कुछ लोगों के ग्रुप्स में कॉन्फ्लिक्ट भी होने लग गया था। कॉन्फ्लिक्ट का जो सबसे बड़ा कारण था वो ये था कि जो पुराने बुद्धिज्म के जो फॉलोअर्स थे, जिन ग्रुप लोगों को हम हिनायाना के नाम से जानते हैं और नए ग्रुप को हम महायाना के नाम से जानते हैं, उन लोगों में बीच में कॉन्फ्लिक्ट ये थी कि हिनायाना ये मानते थे कि गौतम बुद्धा जो है वो एक गॉड नहीं है, भगवान नहीं है, पर उनकी टीचिंग्स को वो ब्लाइंडली फॉलो करते थे।
महायाना के जो लोग थे वो गौतम बुद्धा की आइडल वर्शिप करते थे और साथ में ही उनको भगवान भी मानते थे। तो महायाना का जो प्रचार था वो सबसे ज़्यादा हो रहा था और दूसरी कंट्रीज़ के अंदर भी महायाना जो ग्रुप था वो और भी ज़्यादा फैल रहा था। बुद्धिज़्म में अपने टाइम पे बहुत सारे मिशनरीज को दूसरी कंट्रीज़ के अंदर, इंडिया में, साउथ इंडिया के अंदर, सेंट्रल एशिया के अंदर अपने लोगों को, मिशनरीज को भेजा था ताकि बुद्धिज़्म का प्रचार वहाँ पे भी हो सके। इसके साथ में जो महायाना के जो मिशनरीज थे वो टोक्यो और कोरिया तक की कंट्रीज़ के अंदर गए थे, थाईलैंड, बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर गए ताकि बुद्धिज़्म को जो प्रचार है वो दूर के भी कंट्रीज़ के अंदर हो सके और इसी तरह से बुद्धिज़्म जो है वो धीरे धीरे फैलने लग गया था। इसके अलावा इस टाइम पे हम ये भी देखते हैं कि चाइना से हमारे जो रिलेशनशिप थे वो और भी बढ़ते जा रहे थे, ट्रेड रिलेशनशिप बढ़ रहे थे और क्योंकि चाइनीज सिल्क की जो डिमांड है वो यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा थी, इसलिए यहाँ से इंडिया से काफ़ी सारे जो ट्रेडर्स हैं वो अपनी गिल्ड्स बना के, अपने ग्रुप बना के वो लोग जो है चाइना जाते थे और चाइना में जो सेंट्रल एशिया से होते हुए उन्होंने जो मार्ग खोजा था वो सिल्क रूट के नाम से बहुत ही प्रचलित है, जिसके बारे में आप लोगों ने भी पढ़ा होगा। तो ये जो लोग हैं वो चाइना जाते थे, वहाँ से सिल्क लाते थे और अपने कोस्टल, वेस्टर्न कोस्टल एरिया को यूज़ करते हुए वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर जो सिल्क है उसको वहाँ पे सेल करते थे। तो इस तरह से हमारा जो ट्रेड रिलेशनशिप है बुद्धिज़्म, हमारा जो रिलेशनशिप है चाइना से वो इंक्रीज होता जा रहा था। इसके साथ में ही चाइना में बुद्धिज़्म बहुत फेमस हो रहा था और वहाँ के काफ़ी सारे मिशनरीज हैं, पिलग्रिमेजेस हैं जो कि इंडिया आए थे और उन्होंने गौतम बुद्धा के बारे में जानने की कोशिश करी थी। उसमें से फाजियान और जुआन जैंग के बारे में हम पढ़ते हैं। जुआन जैंग जो है वो इंडिया में आए, भारतवर्ष में आए और यहाँ पे चौदह साल तक रहे और चौदह साल रहने के बाद में उन्होंने गौतम बुद्धा के बारे में बहुत कुछ जाना और गौतम बुद्धा ने जहाँ जहाँ पे भी अपने वक्त पर शरण ली थी, जैसे कि कपिला वस्तु है, वाराणसी है, गया है, वो उन सारी जगहों पे गए और वहाँ से अपनी नॉलेज को इकट्ठा किया गौतम बुद्धा के बारे में। चौदह साल यहाँ पे रहने के बाद में फिर वो जो है चाइना दोबारा गए और चाइना जाने के बाद में उन्होंने अपनी किताब लिखी सी यू की। सी यू का मतलब है record of the western world, जिसमें उन्होंने भारतवर्ष के बारे में, यहाँ के जितने भी बड़े-बड़े राजा हैं उनके राज के बारे में अपनी किताब के अंदर उन्होंने लिखा था।
इसके अलावा हम लोग नॉर्थ वेस्ट इंडिया में देखते हैं कि कुशानास का जो किंगडम है, वो बढ़ता ही जा रहा था। कुशानास जो कि इंडो ग्रीस की जगह पे आए थे, इंडो ग्रीक्स के पतन के बाद में, डिक्लाइन के बाद में कुशानास जो है, उन्होंने अपना एम्पायर को इंक्रीज करा था। और कुशानास के ही सबसे बड़े जो किंग थे, वो थे किंग कनिष्का, जिनकी हम यहाँ पे तस्वीर में देखते हैं कि उन्होंने अपने टाइम पे सोने के सिक्के निकाले थे अपने नाम पर। कनिष्का जो थे, वो खुद भी बुद्धिज़्म को फॉलो करते थे और वो बहुत सारी इस तरह की गोष्ठियाँ लोगों की करवाते थे, स्कॉलर्स की करवाते थे अलग अलग रिलीजन के लोगों को बुला के वो जो है डिस्कशंस और डिबेट करते थे और उनकी आर्ट और लिटरेचर में भी बहुत नॉलेज थी। अब कुशानास का भी धीरे धीरे पतन होने लग गया था और धीरे धीरे गुप्ता डायनेस्टी जो है वो बढ़ने लग गई थी। गुप्ता डायनेस्टी जो थी वो पूरे नॉर्थ वेस्ट इंडिया में बढ़ती चली गई थी और गुप्ता डायनेस्टी की जो फाउंडेशन है वो चंद्रगुप्त फ़र्स्ट ने करी थी। चंद्रगुप्त फ़र्स्ट जो कि सबसे बड़े राजा थे गुप्ता डायनेस्टी के, उन्होंने जो है लिच्छवी प्रिंसेस यानी कि लिच्छवीज जो थे एक ग्रुप था और उनकी जो प्रिंसेस है उनसे शादी करी थी और शादी में उनको डौरी के अंदर मगध का पूरा एक एम्पायर उनको मिला था। और इस यही रीज़न था कि गुप्ता डायनेस्टी जो है बढ़ती चली जा रही थी। चंद्रगुप्त ने पंद्रह सालों तक राज्य करा और उसके बाद में उनको एक टाइटल मिला great king of the kings का। टाइटल मिला और इस टाइटल का मतलब था कि महाराज अधिराज और वो महाराज अधिराज के नाम से जो है जाने जाते थे। गुप्ता डायनेस्टी में हम देखते हैं कि चंद्रगुप्त फ़र्स्ट आए, उसके बाद में समुद्रगुप्त आए, चंद्रगुप्त सेकंड आए, कुमार गुप्ता और स्कंद गुप्ता के बारे में हम लोग गुप्ता डायनेस्टी में पढ़ते हैं। तो हम देखते हैं कि 320 सीई से लेके 455 सीई तक इनका पूरा शासन जो है वो नॉर्थ वेस्ट इंडिया के अंदर रहा। पर धीरे धीरे इनका भी डिक्लाइन होने लगा क्योंकि बाद में जो इनके सक्सेसर्स आए, जो आने वाले जो लोग आए, वो जो है अपनी डायनेस्टी को नहीं संभाल पाए और धीरे धीरे जो है हर्षवर्धन एम्पायर जो है वो नॉर्थ वेस्ट इंडिया के अंदर बढ़ता चला जा रहा। हर्षवर्धन जो थे, किंग थे, उन्होंने अपनी जो कैपिटल है वो कन्नौज में बनाई थी और हर्षवर्धन खुद भी आर्ट और लिटरेचर उन वो उन्होंने अपने टाइम पे बहुत सारे नाटक भी लिखे थे, जैसे कि रत्नावली, नागनंदा और प्रियदर्शिका। तो ये सारे नाटक जो है हर्षवर्धन लिखे थे और हर्षवर्धन के बारे में हमें जुआन जैंग की जो बुक है सी यू की में भी पढ़ने को मिलता है कि किस तरह से वो इलाहाबाद के अंदर, प्रयाग के अंदर बहुत सारे स्कॉलर्स को बुला के जो है वो अपनी बहुत सारी गोष्ठियाँ और डिस्कशंस करवाते थे।
पर हर्षवर्धन कभी भी अपने राज्य को साउथ इंडिया तक नहीं पहुँचा पाए, क्योंकि वहाँ पे उनको चालुक्या से और पल्लवा से बहुत ही बड़ा सामना करना पड़ा था और इस वजह से उनका जो राज्य था वो सिर्फ़ नॉर्थ वेस्ट में ही सिमट के रह गया था। तो ये हमारे पार्ट वन का एंड है, पर हम यहाँ पे ये देखते हैं कि हम जो पूरा भारतवर्ष है वहाँ पे शांति थी, क्योंकि यहाँ पे सारे जो राज्य थे वो छोटे छोटे टुकड़ों में बदल गए थे। पर इसके साथ में ये हमारी बहुत बड़ी कमजोरी भी थी, क्योंकि इन सारे राज्यों के अंदर बिल्कुल भी यूनिटी नहीं थी। और यही रीज़न था कि ब्रिटिशर्स जो है वो इंडिया आए और धीरे धीरे उन्होंने अपना कब्जा जो है इंडिया के ऊपर जमाना शुरू कर दिया। तो आगे आने वाले वीडियो में हम हर्षवर्धन एम्पायर के बाद में जो है इंडिया की क्या तस्वीर रही उसके बारे में हम लोग देखेंगे। Thank you so much. Welcome all of you. Yugon ka Daur part two में आप सबका स्वागत है और आज हम प्रगति बनाम सुरक्षा जो है शुरू करने वाले हैं। और हम यहाँ पे ये देखते हैं कि जो पश्चिमी सभ्यता है वो हमेशा भारतीय सभ्यता से के अनुरूप में कभी भी सफल नहीं रही। उसके पीछे जो कारण था वो ये था कि पश्चिमी सभ्यता में हमेशा एक दूसरे को बढ़ावा देने के लिए या हमेशा एक दूसरे से ऊपर उठने के लिए जो लोग हैं उन्होंने हमेशा मारकाट का ही रास्ता जो है अपनाया था। पर भारत में इतनी विभिन्नता होने के बावजूद भी हम लोग देखते हैं कि हम लोगों ने एक दूसरे के साथ में शांति से रहना सीखा था। उसके पीछे कारण था हमारे वर्ण सिस्टम और हमारा जो है संयुक्त परिवार का जो सिस्टम है उससे हमें शांति जो है वो सीखी थी। हमारा जो वर्ण सिस्टम है, हालाँकि उसमें बहुत सारी कमियाँ थी, पर उसके बावजूद भी लोगों ने इसके हिसाब से, इसके ढांचे के हिसाब से अपना आप को ढाल लिया था। जॉइंट फैमिली सिस्टम जो है, जो कि हमारी सभ्यता का बहुत ही पुराना जो है अंग है, उसमें हम ये देखते हैं कि एक बड़े परिवार के अंदर जैसे विभिन्नता होती है, लोग अलग अलग तरह के होते हैं, पर फिर भी एक दूसरे के साथ में रहना वो सीख लेते हैं। उसी तरीके से भारतवर्ष जो कि इतना बड़ा राज्य है, उसमें इतनी विभिन्नता है, पर उसके बावजूद भी जो है लोग उनके साथ में भी शांति से रहना जो है सीख रहे थे। पश्चिमी सभ्यता से जितने भी लोग आए और उन्होंने इतने लंबे वक्त तक हमेशा भारत के अंदर जो है शासन किया, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये था कि उन्होंने हमारी सभ्यता के अंदर, संस्कृति के अंदर कभी भी हस्तक्षेप नहीं किया, बल्कि हमेशा यहाँ की संस्कृति को उन्होंने अपनाया था।
और उन्होंने जो है यहाँ की संस्कृति को अपनाया भी और यहाँ के ढांचे में अपने आप को ढालने की कोशिश भी करी। ब्रिटिशर्स जो थे वो कभी भी हमेशा जो है यहाँ पे सफल नहीं रहे और उन्हें हमेशा कोई ना कोई विरोध का सामना करना पड़ा। विरोध का उन्होंने सामना इसलिए किया क्योंकि जो है उन्होंने कभी भी यहाँ की सभ्यता को एक्सेप्ट नहीं किया था, बल्कि हमेशा नीचे ही देखा, इसलिए वो जो है यहाँ पे कभी भी सफल नहीं रहे। पर फिर भी उन्होंने इतने टाइम तक यहाँ पे शासन इसलिए किया क्योंकि भारत में एकता नहीं थी। अगर भारत में अगर एकता होती और एक साथ लोग मिलकर अगर उनका विरोध करते तो शायद वो इतने वक्त तक भी जो है भारत में शासन नहीं कर पाते। हमारा जो दूसरा टॉपिक है वो है भारत का प्राचीन रंगमंच। हम देखते हैं कि हमारे जितने भी पुराने जितनी भी कहानियां हैं, जैसे कि रामायण, महाभारत, कृष्ण लीला, इनमें भी नाटकों का, संगीत का और नृत्य को इस यूज करते हुए यहाँ पे कहानियां जो हैं सुनाई जाती थी। तो नाटक, नृत्य, कथाएं, ये सब कुछ हमारी सभ्यता का बहुत पुराना अंग रहा है। उस वक्त पर हम देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे नाटक हैं जो कि लिखे गए थे। हम लोगों ने पहले भी ये देखा है कि खुद हर्षवर्धन जो कि बहुत बड़े राजा थे, वो खुद बहुत बड़े लेखककार थे और उन्होंने खुद ने बहुत सारी रचनाएं करी थी। इसमें से सबसे पुराना जो हमारे को पता लगता है कि सबसे पुराना जो हमारा नाटक है वो है अश्वघोष। अश्वघोष हमारा सबसे पुराना नाटक है और इसको बहुत सारे लोगों ने जो है लिखा भी है, उसको बहुत बार नाटक के रूप में भी दिखाया गया है। इसके अलावा हम ये भी देखते हैं कि यहाँ पे नाटकों के अंदर जो है बहुत सारे नृत्य जो है देखने को मिलते हैं और ये नृत्य जो है ये सब इनकी शुरुआत जो है वो मंदिरों से होती है। जो बहुत बड़े-बड़े मंदिर होते थे जहाँ पे बहुत बड़े-बड़े गोष्ठियां होती थी और वहां पे जितने भी जो देवदासीज थी वो भगवान अपनी जो पूरी जो लाइफ है वो अपने भगवान को डेडिकेट करती थी और वो इसलिए बहुत बार लोगों के सामने और राजाओं के सामने और भगवान के लिए बहुत बार अपने नृत्य जो है वो प्रस्तुत किया करती थी। हमारा जो दूसरा टॉपिक है वो है संस्कृत भाषा का विकास। संस्कृत भाषा जो कि सबसे हमारी पुरानी भाषा है भारतवर्ष की, उसका निर्माण पनीनी ने करा था। और हम ये देखते हैं कि हमारी सभ्यता में उस वक्त पे जितने भी पढ़े लिखे लोग थे वो सब संस्कृत भाषा जानते थे और यहाँ तक कि जो अनपढ़ लोग थे वो संस्कृत भाषा नहीं बोल पाते थे और वो जो है प्राकृत और पाली भाषा को यूज में लिया करते थे। हम ये भी देखते हैं कि हमारी आजकल की जितनी भी रीजनल लैंग्वेजेस हैं वो सब कुछ भी कहीं ना कहीं उनकी जो जननी है वो संस्कृत भाषा ही है।
यहाँ तक कि हमारे जितने भी बड़े बड़े लेख लिखे गए हैं, जितने भी बड़े बड़े वेद और उपनिषद लिखे गए हैं, वो भी सब संस्कृत भाषा में ही लिखे गए हैं। यहाँ तक कि संस्कृत भाषा कुछ में कुछ ऐसे कठिन शब्द हैं जिनका अनुवाद कभी भी दूसरी भाषाओं में कभी भी नहीं हो पाया था। संस्कृत भाषा के स्प्रेड में बहुत बड़ा योगदान कालिदास जी का भी है। कालिदास जी जो कि हर्ष, जो कि चंद्रगुप्त के टाइम पे उनके नौ नवरत्नों में से एक कहलाए जाते थे। चंद्रगुप्त जो खुद जो है आर्ट और कल्चर को बहुत सपोर्ट कर करते थे, उस टाइम पे कालिदास जी जो है वो उन्हीं के लिए ही साथ में ही काम करते थे और उन्होंने अपने वक्त पे बहुत बड़े बड़े जो है कथा कथा जो है लिखी थी, जैसे कि शकुंतला और मेघदूत। शकुंतला जो है वो बहुत ही बड़ा जो है सबसे पहला जो है कालिदास जी की रचना है और पश्चिमी लोगों को सबसे पहले जो है हमारे जो नृत्य है और प्राचीन रंगमंच है उसके बारे में हमें सबसे पहले तब पता लगा था जब शकुंतला का अनुवाद जो है वो है दूसरी भाषाओं में भी हुआ था। इसके अलावा उन्होंने मेघदूत लिखा और मेघदूत एक ऐसी कहानी थी, एक ऐसी कथा थी जिसमें बताया जाता है कि किस तरह से एक प्रेमी जो है एक मेघदूत के सहारे अपनी जो है कहानी अपनी प्रेमिका को सुनाता है और उसको एक संदेश भेजता है। इसके अलावा उनकी एक और जो है कथा है वो है मृच्छकटिका, यानी कि मिट्टी के घर। और वो जो है मृच्छकटिका जो है वो भी उनका भी जो लेखन है वो कालिदास जी ने ही करा था। हमारा आगे का जो टॉपिक है वो है दक्षिण पूर्व एशिया में भारतीय उपनिवेश और संस्कृति। रविंद्रनाथ टैगोर ने एक बार कहा था कि अगर हमें ये जानना है कि भारतीय संस्कृति जो है वो कितनी विशाल और प्रभावी है तो हमें दूसरे देशों की यात्रा करनी चाहिए, क्योंकि जब हम दूसरे देशों की यात्रा करेंगे तो हमें पता चलेगा कि हमारी जो संस्कृति है वो कितनी फैली हुई है और कितने लोग जो है हमारी संस्कृति को जानते और मानते हैं। दूसरे देशों में भी संस्कृत भाषा के केंद्र हैं, क्योंकि वहाँ के भी लोग जो हैं हमारी संस्कृति को जानना चाहते थे और संस्कृति को पहचानते थे। हमारी संस्कृति और हमारी जो भारत था वो इतना फल फूल रहा था कि यहाँ पे जहाज़ तक बनते थे, इतने पुराने टाइम पे भी जहाज़ बनते थे और यहाँ पे जो है बहुत सी मुद्राएँ सी मिली हैं जिसके दोनों ही सिरे पे जहाज़ बने हुए हैं। तो यहाँ पे जहाज़ बनते भी थे और बहुत सारे देश ऐसे हैं जो कि यहाँ से जहाज़ बनवाते थे। हम ये भी देखते हैं कि जो दूसरी जो कंट्रीज़ हैं जैसे कि थाईलैंड है, मलेशिया है, यहाँ के भी बहुत बड़े बड़े राजाएँ हैं, जो राजा हैं उनके जो नाम है वो संस्कृत भाषा से लिए गए हैं। तो हमें ये पता चलता है कि हमारी जो संस्कृति है वो सिर्फ़ भारत तक सिमट के नहीं रह गई थी, बल्कि दूसरे देशों तक भी पहुँची थी।
तो इसके साथ में ही हमारे पार्ट टू का जो है यहाँ पे समाप्त होता है और पार्ट थ्री के अंदर हम विदेश, विदेशों में भारतीय कला का जो प्रभाव है वो उसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। Thank you so much. Welcome all of you. और युगों का दौर पार्ट थर्ड में आप लोगों का सबका स्वागत है। और ये जो पार्ट है ये हमारा युगों का दौर का सबसे आखिरी पार्ट है। तो हम देखते हैं विदेशों में भारतीय कला का प्रभाव। अब विदेश यानी कि भारत के आसपास के जितने भी देश हैं, जैसे कि चंपा, अंकोर, श्री विजय, भजपहित, जो कि हमारे यहाँ की साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं, यहाँ पे ज़्यादातर आपको विदेशों में, विदेश जो आप विदेशी हैं ये, वहाँ पे आपको भारतीय कला का प्रभाव देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि ये जितने भी देश हैं, यहाँ पे पुराने समय से समय से ही संस्कृत भाषा के ये जो जगहें हैं, ये केंद्र बने हुए हैं। यानी कि यहाँ के जो लोग हैं वो संस्कृत भाषा जानते ही नहीं, बल्कि यहाँ की संस्कृत भाषा सीखने की भी इच्छा रखते थे। इसके अलावा हम देखते हैं कि अंकोर देश के उस वक्त के जो सबसे प्रतिभाशाली जो राजा थे वो थे जयवर्मन। और जैसा कि हम देखते हैं कि जयवर्मन जो शब्द है वो खुद एक संस्कृत भाषा से लिया गया शब्द है। और यहाँ के जितने भी बड़े-बड़े राजा होते थे वो अपने नाम जो है संस्कृत भाषा में ही रखना पसंद करते थे। इसके अलावा हम देखते हैं कि यहाँ के जितने भी शादी समारोह के जो कार्यक्रम होते थे उन सब के अंदर जो है संस्कृत भाषा के अंदर ही होते थे और सारे रीति रिवाज जो हैं वो सारे भारतीय ही होते थे। इसके अलावा इसका जो प्रभाव है, हमारा जो भारतीय कला का जो प्रभाव है वो यहाँ की वास्तुकला और मूर्ति कला में भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे के जो बड़े-बड़े विशाल मंदिर हैं वहाँ पे विष्णु भगवान और राम भगवान की बड़ी-बड़ी मूर्तियाँ आपको देखने को मिलेंगी। और यहाँ के जो भित्ति चित्र हैं, भित्ति चित्र जिन्हें हम अंग्रेजी भाषा में फ्रेस्को कहते हैं, यानी कि जब प्लास्टर गीला होता है तब उसमें जब अलग-अलग तरह के रंगों को इस्तेमाल करके जब चित्र बनाए जाते हैं तो उसे भित्ति चित्र कहते हैं। तो ये भित्ति चित्र चित्र के जो कला है वो भी भारतीयों से ही आई है। और इसके अलावा यहाँ पे जो चित्र हैं वो हमारे यहीं के भगवानों के बने हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पे बहुत से ऐसे विश्वविद्यालय हैं जहाँ पे भारतीय साहित्य जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, जो कि बहुत ही पुराने ज़माने से यहाँ पे जो है रखे हुए हैं। यानी कि विदेशों में भी भारतीय कला का प्रभाव हमें देखने को मिलता है।
आगे का जो हमारा टॉपिक है, वो है भारत का विदेशी व्यापार। अब बहुत पुराने ज़माने से जैसे कि हम जानते हैं कि हम अपने तटों को इस्तेमाल में करते हुए बहुत से भारत, बाहर के जो देश है, वहाँ से हमारा व्यापार पुराने ज़माने में होता था। और भारत के अलावा बाहर के जो बाज़ार हैं, वहाँ पे बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जिनकी डिमांड जो है वो बहुत ज़्यादा थी और जो कि भारत से ही आया करती थी। जैसे कि हम देखते हैं कि उस समय भारत का जो रेशम था, वो बहुत ही प्रचलित था और बहुत ही डिमांड में था। पर क्योंकि इसकी जो क्वालिटी थी, वो इतनी अच्छी नहीं थी जितनी कि चाइनीज़ सिल्क की थी, इसलिए इसकी जो मांग है वो धीरे धीरे कम होने लग गई और चाइनीज़ सिल्क की जो मांग है वो धीरे धीरे बढ़ने लग गई। इसके अलावा हमने विदेशों को, विदेश, विदेशी विदेशियों को जो कपड़े रंगने की जो तकनीक है, नीले रंग में रंगने की जो तकनीक है, वो भी भारत से ही आई हुई है। तो वहाँ से भारत में से यहाँ पे जो नील रंग होता था, वो सारा एक्सपोर्ट जो है सारे वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर हुआ करता था। नीला रंग जिसे हम इंडिगो भी कहते हैं, ये शब्द भी खुद भी इंडिया से लिया गया है और इसे हम इंडिगो कहते हैं। इसके अलावा भारत के बाहर के जितने भी देश हैं, वहाँ पे जो है अस्त्र और शस्त्र की जो है बहुत ही जो है डिमांड होती थी और उसके लिए जितना भी लोहा है वो भी भारत से जाया करता था। इसके अलावा अगर हम देखें तो जैसे कि हम देखते हैं कि औषधि ज्ञान, शरीर रचना और खगोल शास्त्र के अंदर तो भारतीय जितनी भी तकनीक है और भारत की जितनी भी नॉलेज है उसका तो कोई मुकाबला ही नहीं था। यहाँ तक कि अरब ट्रेडर्स ने तो हमारी जितनी भी खगोल शास्त्र हैं उसकी नॉलेज को सीख के ही नए नए रास्ते बनाए थे और वो जो है इन्हीं नए रास्तों को जो है यूज़ करते हुए, इस नॉलेज को यूज़ करते हुए उन्होंने बहुत सारे रास्ते भी खोजे थे। तो यहाँ के बहुत से बड़े बड़े विश्व विश्वविद्यालय हैं जहाँ पे जो है खगोल शास्त्र जो है वो पढ़ाया भी जाता था, जैसे तक्षशिला में, नालंदा के अंदर। आगे हम देखते हैं भारत में भार, प्राचीन भारत में गणित शास्त्र। तो इसके बारे में तो हम लोग सभी जानते हैं कि गणित में जो है भारतीयों का बहुत बड़ा योगदान रहा है पुराने ज़माने से ही। जो शून्य है वो हम जो है भारतीयों ने ही जो है पूरी दुनिया को दिया था। बहुत पुराने ज़माने में शून्य को इतनी जो है इम्पोर्टेंस नहीं मिली थी और जो लोग हैं इसको नहीं मानते थे, तो ये सिर्फ़ बिंदी के रूप में जो है काम में लिया जाता था। पर ग्यारहवीं शताब्दी के अंदर सिसली में जो है, सिसली शहर जो है, वहाँ पे जो है इसको पहली बार इस्तेमाल में लिया गया और उसके बाद में धीरे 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 ये बहुत प्रचलित होना शुरू हो गया। और एक बिंदी के बजाय इसने एक पूरे अंक का जो है रूप ले लिया था और एक ज़ीरो के जैसे ये यूज़ में आया जाता था।
इसके अलावा हम देखते हैं कि अंक गणित, बीज गणित और खगोल शास्त्र में की जो नींव है वो भारत में ही पड़ी थी। इसके अलावा जयमिति की भी जो नींव है वो भारत में ही पड़ी थी, पर बाद में जयमिति में हमारी जो है इतनी ज़्यादा जो है वो इम्पोर्टेंस नहीं रही, पर हमारा जो ध्यान है सबसे ज़्यादा अंक गणित और बीज गणित में सबसे ज़्यादा रहा। हमारे यहाँ के बहुत सारे गणितज्ञ हैं, जैसे कि आर्यभट्ट, भास्कर आचार्य और ब्रह्मगुप्ता। इनका जो योगदान है गणित में, उसे तो हम बहुत ही सराहनीय है और उसे हम भूल नहीं सकते। भास्कर द्वितीय ने अंक गणित, खगोल शास्त्र और बीज गणित में बहुत सारे साहित्य लिखे थे और ये साहित्य जो थे वो इतने प्रचलित इसलिए थे क्योंकि ये बहुत ही सरल और स्पष्ट भाषा में लिखे गए थे। तब यहाँ पे यहाँ के जो गणित गणितज्ञ जो है, जब पुराने ज़माने में बाहर की जो कंट्रीज़ में गए, जैसे कि अरब में गए, बगदाद में गए, तो अपने साथ में वो बहुत सारे शास्त्र जो है यहाँ से लेके गए थे और इसकी वजह से हमारे जो गणित की जो नॉलेज है इंडिया की, वो जो है दूसरे देशों में भी बहुत प्रगति करने लगी और फैलने लगी। तो इस तरह से प्राचीन भारत में जो है तरक्की जितनी गणित शास्त्र में जो है हम लोगों ने करी, उतनी शायद कहीं पे भी नहीं रही होगी। आगे जो हम देखते हैं वो है विकास और ह्रास, यानी कि भारत में पूरे युगों के दौर में हम देखते हैं कि बहुत से विकास भी हुए, पर साथ में हम ये भी देखते हैं कि भारत बहुत सी स्थितियों के अंदर हास्य का भी पात्र बना। जैसे कि विकास भारत में बहुत पुराने ज़माने से हुआ था, क्योंकि हमारा जो व्यापार था वो बहुत सारी जो है देशों से था, जैसे कि Iran, China, South East Asian countries और मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ के साथ में हमारा व्यापार था। और व्यापार का सबसे बड़ा कारण ये था कि भारतीय जो चीज़ें हैं उनकी जो डिमांड है वो दूसरे देशों में बहुत ज़्यादा थी, इसलिए विकास में जो है व्यापार का बहुत बड़ा योगदान रहा है। हम ये भी देखते हैं कि जो गुप्ता डायनेस्टी है उस टाइम को हम गोल्डन एज के नाम से जानते हैं, क्योंकि वो एक ऐसा समय था जब बहुत ज़्यादा जो है विकास भी हो रहा था और साथ में हमारी संस्कृति जो थी वो भी और फैल रही थी। क्योंकि गुप्ता डायनेस्टी के जितने भी राजा थे उनका हमेशा से ये मानना था कि हमारी संस्कृति जो है उसका जो है बचाव हमेशा होना चाहिए, और इसीलिए गुप्ता डायनेस्टी के जितने जो लास्ट जो रूलर थे उन्होंने यशोवर्मन के साथ में मिलके गोरोहणों को यहाँ से निकाल भगाया था, क्योंकि गोरोहणों ने भारत में, उत्तर भारत में आने के बाद में यहाँ पे बहुत ज़्यादा लूटपाट मचाई थी और इस वजह से जो है उन्होंने उनका सामना जो है गुप्ता जो है डायनेस्टी के जो राजा थे उन्होंने करा था।
इसके अलावा हम ये भी देखते हैं कि बहुत पुराने ज़माने से ही यहाँ पे जो है जो है पढ़ाई पे और जो स्टडीज़ है इसके ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता था। और यहाँ पे बहुत बड़े बड़े विश्वविद्यालय खुले थे, जैसे कि नालंदा, तक्षशिला, अमरावती, उज्जैनी और वल्लभी। जैसे कि हमने पढ़ा है जुआन जैंग की बुक सी यू की के अंदर, उन्होंने जो है तक्षशिला के बारे में, नालंदा के बारे में बहुत कुछ लिखा है और उन्होंने बताया है कि ये कितनी बड़ी बड़े विश्वविद्यालय हुआ करते थे और यहाँ पे जो आने वाले जो स्टूडेंट्स होते थे वो भारत के ही नहीं बल्कि दूसरे देशों से भी आके यहाँ पे जो है पढ़ाई किया करते थे। और इन जो विश्वविद्यालय है इसके अंदर जो है एडमिशन लेना बहुत उस टाइम पे भी बहुत मुश्किल हुआ करता था। पर साथ में हम देखते हैं कि हमारा हास भी बहुत जगह पे हुआ, जैसे कि ब्रह्म, ब्रह्मा और बौद्ध जो हमारे जो कहते हैं ना रिलीजन है, उनका पतन होने लग गया था। और साथ में ही इनकी जगह जो है वो तांत्रिक विद्या और योग ने ले ली थी। उत्तर भारत का जो पतन है वो थोड़ा तेजी से होने लगा और साउथ इंडिया के अंदर जो है वो जो पतन है वो इतना तेजी से नहीं हुआ, क्योंकि उत्तर भारत के अंदर बाहर के बहुत से लोगों ने आके यहाँ पे लूटपाट मचाई थी। पर हम अभी भी देखते हैं कि बहुत समय तक जो है साउथ इंडिया के अंदर जो है संस्कृति जो है वो हमारी बहुत समय तक वहाँ पे रही थी। अगर हम पूरा जो है इसके बारे में सोचें, युगों के दौर के बारे में सोचें, तो हमारा पतन होने का सबसे बड़ा जो कारण है वो भीतरी लोग थे। भीतरी लोग यानी कि यहीं के जो लोग थे, जो कि बाहर के लोगों के साथ में मिलके उन्होंने जो है हमारे भारत का पतन कराने में उनका भी बहुत बड़ा योगदान रहा है। जैसे कि हम देखते हैं कि एक पेड़ को काटने के लिए कुल्हाड़ी जो होती है उसमें भी लकड़ी लगती है, यानी कि लकड़ी के बिना कुल्हाड़ी बनाना बड़ा मुश्किल है। तो वैसे ही हमारे पतन के अंदर हमारे भारत वंश के जो लोग हैं उनका भी बहुत बड़ा योगदान है। और हम साथ में ये भी देखते हैं कि यहाँ का जो सिस्टम है वो बहुत जल्दी चेंज होने लग गया था, यानी कि जो ब्राह्मण है उसका बेटा ब्राह्मण ही बनेगा और कोई और ब्राह्मण जो है नहीं बन सकता है। अगर मान लीजिए कोई अगर फार्मर है तो उसका बेटा जो है वो भी फार्मिंग का ही काम करेगा। तो इस तरह से जो है गरीबी और अमीर लोगों के बीच में बहुत फर्क हो गया था। आज जो हम भारत की स्थिति देखते हैं जिसमें हमारी सबसे बड़ी जो कमजोरी है वो ये है कि गरीबों और अमीरों में इतना फर्क है और कुछ लोग इतने पिछड़े हुए हैं जिनको अभी तक जिनका डेवलपमेंट नहीं हो पाया है। उसके पीछे सबसे बड़ा जो कारण है वो यही है कि बहुत पुराने ज़माने से बहुत लोगों का जो है पता नहीं हुआ है और उनको हमेशा नीचे ही दिखाया गया है। जैसे कि उस समय में मानते थे कि संस्कृत भाषा जो है सिर्फ जो है बड़े परिवार के लोगों को ही सिखाई जाती थी और दूसरे लोगों को नहीं सिखाई जाती थी और सिर्फ जो पढ़े लिखे लोग होते थे वही संस्कृत बोला करते थे।
क्योंकि माना जाता था कि उनको ही जो है विद्या का हक है और बाकी लोगों को नहीं है। तो ये जो है हमारे हास्य का जो है सबसे बड़ा जो है कारण बना। पर इसके अलावा भी पूरे भारतवर्ष के अंदर बहुत जगहों पे विकास भी हुआ, जो भी सराहनीय है, जिसे हम जो है नज़रअंदाज नहीं कर सकते। तो इसके साथ में ही हमारा युगों का दौर का जो ये चैप्टर है फिनिश होता है। Thank you so much.